हमारे मुसलमान के शाहनवाज हुसैन नहीं है क्या नेता?
पांच को नाम बताइए तो सर फटाफट। पांच गो पांच को नाम बताइए सर, पांच को नाम बताइए, नाम बताइए ना सर, पांच को।
शाहनवाज हुसैन है ना जी, है भाई। तो जो हमारे जो हमारे विचारधारा से आएगा वही न रहेगा।
मतलब इस देश, इस bihar के 18% आबादी मुसलमानों की है, उसमें आपको एक भी आपके विचारधारा का लोग नहीं मिल रहा है। एक आदमी शाहनवाज हुसैन के अलावा कोई नाम नहीं आ रहा है।
अब आ रहा है, अब आ रहा है, अब आ रहा है। पर डर पर क्या है?
अजीत पवार पर खुद प्रधानमंत्री जी बोले थे कि सत्तर हजार करोड़ रुपया घोटाला है, उनको आप लोग बना लिए, अपने साथ में रख लिए, तो उनको उप मुख्यमंत्री, क्या उनके ऊपर में भ्रष्टाचार का आरोप नहीं था? सही बताइएगा सर।
नहीं नहीं सुनिए, हम बता रहे हैं, हम बोलेंगे, ऐसी बात नहीं है बोलेंगे, ऐसी बात नहीं है कि नहीं बोलेंगे।
ना, ना अब इस पे नहीं बोलिएगा, हम जान रहे हैं कि आप नहीं बोले, आप नहीं बोलिएगा इस पर। बोलिए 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 सर।
उन पर जांच चल रहा है,
हाँ, आप लोग में आने के बाद बस जांचे होता है, बाद में क्लियर मिल जाता है सब कुछ।
जांच चल रहा है, जांच चल रहा है, जांच में निष्पक्ष होंगे तो निष्पक्ष होंगे, ऐसी बात नहीं है।
हाँ, योगी आदित्यनाथ जी जब सदन में थे तो खुद रो रहे थे, उत्तर प्रदेश के जब मुख्यमंत्री थे खुद रो रहे थे।
अभी तो ई, ई, ई आप, आप, आप बताइएगा, आप जानते हैं, हम लोग नहीं जानते हैं।
और क्या आप सब जानते हैं, कैमरा में नहीं बोलना चाहते विधायक जी।
नहीं नहीं, ये आप जानते हैं, ये हम लोग नहीं जानते हैं, ये आप जानते हैं, ये हम लोग नहीं जानते हैं।
तेजस्वी यादव को लेकर के आप कह रहे हैं कि इससे कुछ फायदा नहीं होने वाला है। वो लोग कह रहा है कि ये देख करके भाजपा वाला लोग का ना हालत खराब हो गया है।
देखिए, भाजपा वाला तो एकदम ऐसो आराम से अपना, अपना सदन चला रहा है, सदन कर रहा है।
हम्म
और जब भाजपा जब निकलेगा, भाजपा जब निकलेगा तो तूफान आएगा, आंधी नहीं तूफान होगा, और उस तूफान में सारे लोग उड़ जाएंगे।
हम्म क्या बात करें, मतलब इसके बाद आप लोग भी करने वाले हैं, कह रहे हैं वही बात।
नहीं, हम लोग तो करने वाले नहीं, हम लोग तो अपने जाएंगे, शायद जनता के बीच में जाएंगे, हम जनता के हैं।
tejashwi भी तो जनता के बीच में ही ना जा रहे हैं।
आप कह रहे हैं ना जनता के बीच में कह रहे हैं तो कह रहे हैं कि भाजपा घबरा गया, और जब भाजपा जब जाएगा जनता के बीच में तो आप उड़ जाइएगा।
हाँ हाँ, कौन उड़ जाएगा? हम पत्रकार हैं, हमरा क्या उड़ाइएगा सर?
माने वही राजद गठबंधन, इंडिया गठबंधन, एकदम आइएगा, एकदम आइएगा।
हाँ हाँ, तो हम नहीं जाएंगे, हम लोग आप में नहीं जाएंगे, रैली करिएगा तो आप लोग हैं। तेजस्वी यादव जन विश्वास यात्रा को लेकर के पूरे bihar में घूम रहे हैं। इससे लोगों को ऐसा लग रहा है कि खूब ज़्यादा वोट आएगा। जाहिर सी बात है कि जो उनके समर्थक है वो सभी कोई कह रहे हैं कि तेजस्वी यादव को लोग अब अपना नेता मान चुका है। अब कितना ज़्यादा वोट वो कन्वर्ट कर पाएंगे आने वाले समय में, जो विधानसभा लोकसभा का चुनाव आएगा तो कितना वोट कन्वर्ट कर पाएंगे, इन्हीं सारे मसले पर बात करेंगे। भारतीय जनता पार्टी से विधायक है गोविंदगंज से sunil mani tiwari जी। सर, तेजस्वी यादव जो घूम रहे हैं, लोगों के पास जा रहे हैं, तो आप लोग को तो पेट में दर्द हो रहा होगा कि भाई अब तो जनाधार बढ़ रहा है।
देखिए, हम लोग पेट में क्या दर्द होगा, उनका जनाधार थोड़े बढ़ रहा है, कूद रहे हैं, दौड़ रहे हैं।
हाँ, क्या बात, हाँ,
हमारे क्षेत्र है उत्तर bihar, हमारे जिला में उत्तर bihar में उनका प्रोग्राम फल किया, अच्छा नहीं बना।
हम्म हम्म
दूसरी बात है कि सारे, हाँ आप, हाँ भाई आप थे, सारे उनका एजेंसी, सारे विधायक अपना काबू लगा दे रहे हैं, ट्रैक्टर टेलर से लेकर के गाड़ी घोड़ा बस से लोग के लाने के लिए।
हम थे, क्या बात कर रहे हैं, हम थे मोतिहारी में भीड़। हाँ, हम्म हम्म अच्छा, हम्म
विधानसभा खाली है, उनके विपक्ष उनके पार्टी के लोगों को बोलने वाला नहीं है कोई।
हम्म और जो बोल और जो बोलने वाला है आप लोग उसको कुत्ता कह देते हैं।
बजट सत्र में
रामवृक्ष सदा बोल रहे थे तो दलित समाज के एक विधायक थे, अलौली से आते हैं, खगड़िया जिला से, उनको आप लोग कुत्ता कह देते हैं। शैलेंद्र सिंह आपके जो विधायक थे कुत्ता कह दिए, ये तो गलत है ना।
देखिए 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 ये ये गलत बात है।
हाँ।
कुत्ता कोई नहीं बोला, कुत्ता कोई नहीं बोला, ये बोला गया कि आप लोग भूखते हैं।
क्या बोला गया था? एग्जैक्ट लाइन क्या था? एग्जैक्ट लाइन क्या था? तो भूखता कौन है?
नहीं नहीं सुनिए, एक, एक पहले बार सुनिए, आप लोग भूखते हैं और वह राम वृक्ष सदा किसी बहुत ही बात नहीं।
हम हम पूछना चाहते हैं, भूखता इंसान है कि कुत्ता है?
हम पूछ रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी दलितों का सम्मान करती है।
जी जी हम्म
हम अगर किसी अंबेडकर को अगर कोई राजनीतिक कुर्सी पर बैठाने का व्यक्ति हुआ तो भाजपा था, जनसंघ था। कांग्रेस ने उनको हराने की कोशिश किया था, समझे कि नहीं? और हमने आज चलिए मेरे क्षेत्र में उनका चार जगह उनका मूर्ति लगा स्थापित हुआ है अंबेडकर जी का। अंबेडकर जी का जितना सम्मान हम लोग करते हैं, महादलित का जितना सम्मान हम करते हैं, दूसरा कोई दल करने वाला नहीं है।
मतलब दलित आदिवासी का आप लोग सम्मान करते हैं, यही ना कहें?
सम्मान करते हैं।
प्रवेश शुक्ला कौन था सर?
नहीं नहीं सुनिए ना, अच्छा देखिए ये ये बात आप लोग गलत नहीं देखिए, नहीं नहीं सुनिए ना, आपका किसी का एगो व्यक्तिगत बात होगा उसी को पकड़ लीजिएगा।
मध्य प्रदेश में पेशाब कर दिया आदिवासी के समाज के ऊपर, वो तो भारतीय जनता पार्टी से था ना सर, उसका नाता था ना सर।
हम अगर मान लीजिए भारतीय जनता पार्टी के हैं तो टोला सेवक और विकास मित्र की मांग अगर हमने मांगा है आपको विधानसभा में देखे थे ना, तो हम महादलित के लिए मांगे हैं।
जी जी हम वीडियो देखे थे।
हम अपनी सरकार से उसकी मांग किए हैं कि अस्थायी करने के लिए। हम ऐसे भी हैं, हम सबका सम्मान सबका विश्वास लेकर चलते हैं, सबका विकास सबका सम्मान और सबका देखते हैं। हम ये नहीं है कि हम ही कहते हैं कि हमारा विश्वास हो हमारा विकास हो, हम सबका सम्मान करते हैं। किसी भी जाति बिरादरी का होता है उसका हम सम्मान करते हैं।
हम्म
हमारा सिद्धांत है कि समाज के सबसे निचले पायदान पर बैठे हुए व्यक्ति का उत्थान करना।
लेकिन लोग जो विपक्ष में है, आपके विपक्ष में, वो लोग तो कहते हैं कि ये लोग सामंतवादी है, ये पिछड़ों का विकास देखना नहीं चाहते हैं, ये अगर सत्ता में रहेंगे तो आने वाले समय में संविधान को खतरा हो जाएगा। इसका क्या तोड़ है आप लोगों के पास?
अच्छा, इसका आप देखिए, जो कह रहे हैं, जो आपको कह रहे हैं, उनसे कभी आपने पूछा है कि आपने कभी विकास किसका किया है?
हम्म हम्म कहते हैं।
आप, आप अगर मान लीजिए लालू जी का लीजिए, राजद का लीजिए, कि लालू जी अगर जेल जाने लगे तो अगर बहुत समानते विचार के थे, अगर बहुत माने समाज के लेकर चलने वाले थे, तो बहुत दूसरे अगर किसी को छोड़ दीजिए अपने ही जाति में देते तो बहुत ज़्यादा लोग थे, तो अपनी पत्नी को बना दिए मुख्यमंत्री, और पत्नी के बाद उनका बेटा बनने रह रहा है।
हम्म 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 हम्म
तो इस तरह से दूसरा कोई जादू नहीं है क्या इस क्षेत्र में?
है कि नहीं? हम आप ही से पूछ रहे हैं, दूसरा कोई है कि नहीं है?
बिल्कुल है, बिल्कुल है,
अदर जात है कि नहीं है?
है, है
हैं? हम पूछ रहे हैं, हमने अगर सबका सम्मान नहीं दिया रहता, सबको विश्वास नहीं किया रहता, तो आज हम आगे नहीं बढ़े रहते।
जी।
हम पूछ रहे हैं कि देश के राष्ट्रपति, इसके पहले के राष्ट्रपति का, एक अनुसूचित जाति व्यक्ति का राष्ट्रपति अगर कोई बनाने का काम किया तो वह भारतीय जनता पार्टी ने किया। और राष्ट्रपति अगर कोई अल्पसंख्यक बनाने का कोई काम किया तो वह भारतीय जनता पार्टी ने किया। बहुत दल के लोग थे, काहे नहीं किया?
एपीजे अब्दुल कलाम।
आज एक आदिवासी को अगर, महिला को अगर कोई राष्ट्रपति बनाया है, अगर सर्वोच्च पद पर, देश के सर्वे सर्वोच्च पद पर अल्पसंख्यक को या महाअति को, अनुसूचित जाति को या आदिवासी महिला को अगर बैठाने वाला कोई व्यक्ति है, कोई पार्टी है, तो वह पार्टी है भारतीय जनता पार्टी।
तो ये भी तो बात मानना पड़ेगा ना कि अगर आप कह रहे हैं कि हम उनको सम्मान दे रहे हैं, तो आप भी तो ये भी तो सम्मान दे रहे हैं एक तरीके से कि जब आप नया सदन बना रहे हैं तो आप उसमें उनको बुला नहीं रहे हैं, ये भी तो एक तरीके का आप लोग का सम्मान ही है सर।
अब नहीं नहीं ऐसे नहीं नहीं, यही यही तो बात आप लोगों का भूल होता है।
बताइए सर, आप बताइए।
सम्मान मान लीजिए कि हमने हमने अगर सम्मान नहीं दिया रहता तो उनको राष्ट्रपति कौन बनाता?
हाँ।
हमने खोज कर लाया राष्ट्रपति बनाने के लिए, बात है कि नहीं? हमारे पहले बहुत सत्ता चला था, कांग्रेस ने पचासन बरिस मैंने सत्ता में रहा, कभी नहीं किया।
हम्म।
लालू जी भी उसके साथ थे, कभी किया
नहीं।
है?
नहीं हुआ।
हमने तो किया। हमको जब जब मौका लगा है तो हमने किया। अटल बिहारी मानवर, अटल बिहारी वाजपेयी जी जब देश के प्रधानमंत्री थे तो अल्पसंख्यक को उन्होंने राष्ट्रपति बनाया, देश के सर्वोच्च पद पर लाया। और जब दूसरा मौका, तीसरा मौका मिला, मान्यवर देश के सर्वश्रेष्ठ नेता और यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी ने जब बने तो अनुसूचित जाति को देश के सर्वोच्च पद पर बैठाया और आज आदिवासी महिला के को बैठाया पद पर। ये दूसरा दल नहीं कर सकता है, दूसरा व्यक्ति नहीं कर सकता है। ये जब करेगा तो भारतीय जनता पार्टी ही करेगा, जो सबका साथ, सबका सम्मान और सबका विकास करता है।
यशस्वी, यशस्वी, यशस्वी का मतलब होता है जब तक जिंदा रहेंगे तब तक का बात होता है। तो क्या प्रधानमंत्री जी जब तक जिंदा रहेंगे तब तक नरेंद्र मोदी जी तब तक प्रधानमंत्री रहेंगे?
जब तक जिंदा हैं और जब तक उनके बाजू में शक्ति है, वो हैं और रहेंगे, कोई नहीं हटा सकता
हाँ, नहीं हटा सकता कोई। ये लोग कह रहे हैं कि 24 में पता चल जाएगा आप लोग
है। तो आप भी पता कर लीजिएगा, देख लीजिएगा चौबीस में क्या होता है।
क्या होगा बताइए ना।
रहा न कोई कुल रोवन हारा,
हम्म,
नरेंद्र मोदी को तो विपक्ष वाला कह रहा है कि 400 पार होंगे, विपक्ष कह रहा है कि 400 पार होंगे।
हम्म। हाँ तो विपक्ष वाला लोग चार सौ पार हो ही जाएगा, कह रहा है लोग लोग।
नहीं, नरेंद्र मोदी को कह रहा है कि 400 पार होंगे।
अच्छा
अच्छा एक बताइए, आप पत्रकार हैं, आप चारों तरफ घूमते हैं, आप जाते हैं, एक बार आप बताइए कि उनके टक्कर लेने वाला कोई है?
बताइए ना।
आप अगर हमसे अगर टक्कर लेते हैं तो हमसे बड़ा लाइन खींचिएगा तब ना हम छोटा होंगे।
हम्म।
हैं?
जी।
आपने महागठबंधन, इंडिया गठबंधन बनाया, इंडिया गठबंधन बनाया, सब जगह फल्प कर गया। ममता जी उधर भागी, हैं?
ईडी सीबीआई नहीं है ना उन लोग के पास, ईडी सीबीआई नहीं है। कहता है लोग ना ईडी सीबीआई हम लोग के पास रहता ना तो सब हम लोग भी ठीक कर लेते।
देखिए,
आप लोग क्या करते हैं ना, कानवा ऐसे पकड़ लेते हैं एक वो नेता को किसी पार्टी का, दूसरे हाँ
आज ईडी ईडी सीबीआई अगर किसी को पकड़ता है तो वह जायज दिखाता है कि नहीं दिखाता है?
जी।
उसके ऊपर कोर्ट है, कोर्ट है, कोर्ट उसको देखता है।
हम्म।
आप गलती नहीं करिएगा तो आपको ईडी या सीबीआई पकड़ लेगा।
खाली खाली विपक्षे वाला लोगों को ईडी सीबीआई क्यों करता है?
तो गलती ना ना, विपक्ष क्या करता है?
हाँ हाँ
मान लीजिए अब दिल्ली में अब पकड़ा गया, आज भी वो जेल में व्यक्ति है, मंत्री वहाँ के मनीष सिसोदिया, वो आज भी जेल में है, और दूसरा नंबर केजरीवाल का है, तो आप कहते हैं कि हम पर ईडी और सीबीआई का बड़ बड़ डर है।
मनीष सिसोदिया बोलिए ना जी, शिक्षा मंत्री जी। अजीत पवार पर खुद प्रधानमंत्री जी बोले थे कि सत्तर हजार करोड़ रुपया घोटाला है, उनको आप लोग बना लिए, अपने साथ में रख लिए, तो उनको उप मुख्यमंत्री, क्या उनके ऊपर में भ्रष्टाचार का आरोप नहीं था? सही बताइएगा सर।
नहीं नहीं सुनिए, हम बता रहे हैं, हम बोलेंगे, ऐसी बात नहीं है बोलेंगे, ऐसी बात नहीं है कि नहीं बोलेंगे।
ना ना अब इस पे नहीं बोलिएगा, हम जान रहे हैं कि आप नहीं बोले, आप नहीं बोलिएगा इस पर। बोलिए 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 सर।
उन पर जांच चल रहा है,
हाँ आप लोग में आने के बाद बस जांचे होता है, बाद में क्लियर मिल जाता है सब कुछ।
जांच चल रहा है, जांच चल रहा है, जांच में निष्पक्ष होंगे तो निष्पक्ष होंगे, ऐसी बात नहीं है।
हाँ योगी आदित्यनाथ जी जब सदन में थे तो खुद रो रहे थे, उत्तर प्रदेश के जब मुख्यमंत्री थे खुद रो रहे थे।
अभी तो ई, ई, ई आप, आप, आप बताइएगा, आप जानते हैं, हम लोग नहीं जानते हैं।
और क्या आप सब जानते हैं, कैमरा में नहीं बोलना चाहते विधायक जी।
नहीं नहीं, ये आप जानते हैं, ये हम लोग नहीं जानते हैं, ये आप जानते हैं, ये हम लोग नहीं जानते हैं। हम इतना ही बात जानते हैं कि भाजपा
हाँ हाँ
देश हित और राष्ट्र हित की बात करती है, और जो देश हित राष्ट्र हित की बात करती है, जिसका अंतरात्मा देश हित और राष्ट्र हित की बात करती है, वो हम लोग के साथ रहता है।
अच्छा, लोकसभा में सर सीट कितना आप लोग मुसलमानों को दे रहे हैं? इस bihar में अट्ठारह परसेंट आबादी है, कितना सीट दे रहे हैं?
देखिए, ये देने की बात चाहे उधर दो, ये देने की बात हमारे हाथ में नहीं है, ये हमारे ऊपर के नेता लोग करते हैं, केंद्र ना ना केंद्रीय नेतृत्व के बाद हमारे मुसलमान के शाहनवाज हुसैन नहीं है क्या नेता?
खतवो ना खुलता है, जीरो से जीरो पर आप लोग। पांच को नाम बताइए था सर फटाफट, पांच गो पांच को नाम बताइए सर, पांच को नाम बताइए, नाम बताइए ना सर, पांच को।
शाहनवाज हुसैन है ना जी, है भाई। तो जो हमारे, जो हमारे विचारधारा से आएगा वही तो रहेगा।
मतलब इस देश, इस bihar के 18 परसेंट आबादी मुसलमानों की है, उसमें आपको एक भी आपके विचारधारा का लोग नहीं मिल रहा है।
अब आ रहा है, अब आ रहा है, अब आ रहा है।
एक आदमी शाहनवाज हुसैन के अलावा कोई नाम नहीं आ रहा है। पांच को नाम नहीं बताइएगा सर।
कादिर है हमारा जो जो थी का हैं?
तुफैल कादरी। तुफैल कादरी।
तुफैल कादरी।
तो वो तो आपके प्रकोष्ठ के हैं, वो विधायक कहाँ है, मंत्री कहाँ है?
नहीं नहीं, मंत्री है नहीं है भाई, केंद्र में एक और ही मंत्री है।
हाँ। शमसी जी हैं, कई प्रवक्ता हैं आपकी पार्टी के।
हाँ हाँ। देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि अगर हम मुसलमानों के विचार को नहीं देखते तो हम तीन तलाक को काहे हटाएं?
जी। हाँ, मुसलमानों।
तीन तलाक को हटाएं।
हाँ।
आप चलिए, मुसलमान की जो बहनें माताएं को तीन तलाक से जितना कष्ट था, कष्ट था, आज वह एक तरफा अगर किसी का नाम लेती है तो वह नरेंद्र मोदी का नाम लेती है, नरेंद्र मोदी का नाम लेती है।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
नहीं, सब जगह लागू है और उसके लिए तो कानून बन गया है, सब जगह लागू है। हम पूछते हैं तीन तलाक के बाद महिलाएं पूछती है, मुसलमान की महिलाएं पूछते हैं मौलवी साहब लोगों से, जो आपका जो अथी में नमाज पढ़ाने वाले मौलवी होते हैं जो रहते हैं मस्जिद में, उनसे महिलाएं पूछती है कि आपकी बेटी के साथ अगर तीन तलाक हो जाए और उसके बाद आपको हलाला करना पड़े, आपको कैसा लगेगा?
मस्जिद में।
हलाला की कहानी जब आप सुनिएगा तो रोंगटा खड़ा हो जाएगा,
खूब पढ़े होंगे सर ये सब आप तो।
रोंगटा खड़ा हो जाता है। और ये जो करता है वो सबसे घिनौना व्यक्ति होता है। किसी भी माता बहने का इज्जत के साथ खेलना ये भारतीय जनता पार्टी के कबूल नहीं था, इसलिए उन्होंने तीन तलाक को समाप्त किया। सिर्फ तीन तलाक, तलाक, तलाक बोलते ना सर, तीन तलाक हो जाएगा।
ऐसे नहीं होता कि तलाक तलाक कोई बोल देगा उसका तलाक हो जाता है। उसके लिए प्रोसेस होता है, छप्पन दिन होता है सर कि आज हमको मन किया हम अपना बीवी से तलाक तलाक तलाक, तो उसका मतलब थोड़े होता है खत्म हो जाना।
नहीं खत्म, ऐसे ही बीच में चला था, ऐसे ही चला था, ऐसे ही चला था।
नहीं नहीं नहीं, नहीं सर, ये नहीं होता है। इसका प्रोसेस इस्लामिक इस्लामिक कंट्री में ऐसे नहीं है।
अच्छा, और उसमें क्या होता था, मान लीजिए पांच बच्चा पैदा किए, हम आप ही के बात लेते हैं, छप्पन दिन के बात करते हैं, साठ दिन की बात करते हैं, दो महीने की बात करते हैं।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
हम मैंने विवाह हुआ, चार लड़का पांच लड़का हम पैदा कर लिए, उसके बाद आप ही के मुताबिक हम तलाक दे दिए, तो क्या उचित है?
हम्म। अनुचित है, बिल्कुल अनुचित है, अनुचित है।
हैं? तो अनुचित है। तो उसका न्याय कहाँ मिलेगा?
मोदी जी करें।
मोदी जी किए, कर दिए हैं, कर दिए हैं।
हाँ।
अब आप देख रहे हैं जिस दिन जिस दिन से तीन तलाक का कानून बना, अब लागू है क्या?
हाँ।
कोई अब डरे कर रहा है क्या? हैं? कोई कर रहा है क्या?
कुछ जगह पर, कुछ जगह पर अभी नहीं हो पाया पूर्ण रूप से, पूर्ण रूप से नहीं हुआ है।
नहीं, एकदम हो जाएगा। देखिए, जो नहीं मानने वाला व्यक्ति है वो नहीं करेंगे, लेकिन वो मने हो जाएगा।
हम्म, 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 हम्म। अच्छा, अब आ जाते हैं फिर bihar पर लास्ट tejashwi yadav पर आ जाते हैं सर।
इसमें क्या है? हाँ,
tejashwi yadav को लेकर के आप कह रहे हैं कि इससे कुछ फायदा नहीं होने वाला है। वो लोग कह रहा है कि ये देख करके भाजपा वाला लोग का ना हालत खराब हो गया है।
देखिए, भाजपा वाला तो एकदम ऐसो आराम से अपना अपना सदन चला रहा है, सदन कर रहा है।
हम्म,
और जब भाजपा जब निकलेगा भाजपा जब निकलेगा तो तूफान आएगा, आंधी नहीं तूफान होगा, और उस तूफान में सारे लोग उड़ जाएंगे।
हम्म, क्या बात करें, मतलब इसके बाद आप लोग भी करने वाले हैं, कह रहे हैं वही बात।
नहीं, हम लोग तो करने वाले नहीं, हम लोग तो अपने जाएंगे, शायद जनता के बीच में जाएंगे, हम जनता के हैं।
tejashwi भी तो जनता के बीच में ही ना जा रहे हैं।
आप कह रहे हैं ना जनता के बीच में कह रहे हैं तो कह रहे हैं कि भाजपा घबरा गया, और जब भाजपा जब जाएगा जनता के बीच में तो आप उड़ जाइएगा।
हाँ हाँ, कौन उड़ जाएगा? हम पत्रकार हैं, हमरा क्या उड़ाइएगा सर?
माने वही rjd गठबंधन, इंडिया गठबंधन, एकदम आइएगा, एकदम आइएगा, आप चलिएगा।
हाँ हाँ, तो हम नहीं जाएंगे, हम लोग आप में नहीं जाएंगे, रैली करिएगा तो आप लोग हैं? अच्छा हम लोग आएंगे। हाँ
और मैं आपको दावा के साथ कह रहा हूं, और इसी आज के डेट आप रखिएगा,
कहिए ना। हाँ तारीख, तारीख बता दीजिए भैया।
तारीख का आज रखिएगा,
हाँ चौबीस तारीख है सर।
24 तारीख को आप नोट कीजिएगा, इस समय का टाइम नोट कर लीजिए कि ये 40 सीट में लोकसभा को इंडिया गठबंधन का एक सीट भी नहीं मिलेगा, है?
हाँ हाँ, किसनो गजवा सर, किशन गजवाला भी
एक भी नहीं मिलेगा। 40 का 40, 40 का 40 एनडीए गठबंधन की झोली में जाएगा।
हम्म,
किशनगंज की आप बात करते हैं तो उसकी बनावट के अनुसार हम भी उम्मीदवार खड़ा कर रहे हैं,
तैयारी हो गया।
तैयारी हो गया है। और 40 का 40 सीट,
हाँ
पहले उनचालीस मिला था 40 में, इस बार 40 का 40 मिलेगा।
हाँ
और इसका भी गठबंधन के तरह आप नोट कर लीजिएगा।
हाँ, जैसे बताए थे आप पहले सत्ता में परिवर्तन होगा तो हो गया।
हाँ, और आप एकदम निश्चित जान लीजिए कि 40 का 40 मिलेगा।
चालीस का चालीस सीट जीत जाइए।
हाँ।
चलिए, तो 2024 के लोकसभा के चुनाव में 40 का 40 सीट जीतने वाले हैं ये लोग। बहुत सारे मुद्दे पे बात हो गई, आपकी क्या प्रतिक्रिया है बताइएगा कमेंट बॉक्स में। हमारा नाम keshav yadav है, public station आप देख रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।